नमस्कार दोस्तों, Easy tech centre की एक और वीडियो पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि गूगल मैप पर अपनी दुकान को कैसे डालें। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो सबसे पहले हमें गूगल मैप्स की ऐप को ओपन कर लेना है। ये देखिए, मैं गूगल मैप्स की ऐप को ओपन कर लेता हूँ। तो हमें सबसे पहले यहाँ लेयर पर जाना है और यहाँ से सैटेलाइट को सिलेक्ट कर लेना है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमें सब कुछ सैटेलाइट व्यू में दिखाई देगा। अब आपको जिस भी दुकान को ऐड करना है, यानी कि जहाँ पर आपकी दुकान है, आप वहाँ पर जाकर जीपीएस को ऑन कर सकते हैं और ये इस प्रकार से लोकेशन को देख सकते हैं, या सिंपली इस सैटेलाइट व्यू से पहले जूम इन करके हमारी दुकान को देख लेते हैं कि हमारी दुकान कहाँ पर है। तो जैसे कि ये देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पर एक दुकान है, मैं आप लोगों को दिखा दूँ, ये यहाँ पर। तो मुझे इसे ऐड करना है। तो फ्रेंड्स हमें इस पर लॉन्ग प्रेस करना है, लंबे देर तक दबाए रखना है यहाँ पर। तो हमारे सामने ये एक लाल पिन ओपन हो जाएगी और इसके नीचे कुछ ये ऑप्शन आ जाएंगे। अब हमें इन्हें ऊपर खींचना है स्क्रॉल करके। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यह है ड्रॉप्ड पिन, यानी कि हमने एक पिन को ड्रॉप किया है यहाँ पर, जो इस address के पास में है। तो यहाँ से आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है। ये देख सकते हैं ऐड अ मिसिंग प्लेस, और इस पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस, यानी कि इस प्रकार का पेज ओपन होगा। तो अब आप लोगों को यहाँ पर आपकी दुकान का नाम दे देना है। तो ये देखिए, मैं यहाँ पर नाम लिख देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पर मैंने इस दुकान का नाम लिख दिया है, श्री बालाजी मेडिकल स्टोर। अब हम यहाँ पर स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ नीचे आप लोग देख सकते हैं, हमें यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करनी है कि हमारी दुकान किस कैटेगरी की है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये कुछ पॉपुलर कैटेगरीज आ गई हैं, लेकिन हमें यहाँ से सर्च करना है मेडिकल। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पर मेडिकल से रिलेटेड इतनी सारी कैटेगरीज आ गई हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ मेडिकल सप्लाई स्टोर। इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। अब आपके सामने यहाँ पर ये इसकी लोकेशन दिखाएगा। यहाँ से आप लोग चाहें तो इस लोकेशन को दोबारा एडिट कर सकते हैं कि यहीं पर रखना है या नहीं। तो मुझे यहीं पर रखना है इसे। अब और नीचे आते हैं, यहाँ पर आप लोग एड हॉवर्स वेबसाइट या ओपनिंग डेट डाल सकते हैं। ये देखिए, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ओपन टाइम, यानी कि ये दुकान कब खुलती है। तो पहले तो मैं सातों दिनों को टिक कर देता हूँ ऊपर से कि ये सातों दिनों तक सेम टाइम पर खुली रहती है। अब यहाँ पर मैं टाइम लिख देता हूँ कि कब से ये खुलती है। तो ये मेडिकल सुबह सात बजे से खुल जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ए एम और सेट कर देते हैं। और जिसके बाद ये बंद कब होती है, तो इसका बंद होने का समय है रात की साढ़े आठ बजे। तो ये देखिए मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है, अब इसे भी सेट कर देता हूँ। तो अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ओपन टाइम है ये सात A M and close time है एट थर्टी पी एम। अब इसे मैं सेव कर देता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर, यहाँ से आप इस दुकान का आपके पास कोई फ़ोटो हो तो यहाँ पर आप लोग गैलरी में से फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हैं इसका। अभी मेरे पास कोई फ़ोटो नहीं है तो मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ पर डन कर देते हैं। अब फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं इसके होवर्स भी हमने यहाँ पर सेट कर दिए हैं। इस दुकान की यदि कोई वेबसाइट है तो आप उसे यहाँ पर डाल सकते हैं और यहाँ पर आप लोग ओपनिंग डेट डाल सकते हैं, यानी कि इस दुकान का उद्घाटन कब हुआ है। तो मैं इन सभी स्टेप्स को अब स्किप कर देता हूँ और सिंपली यहाँ पर जो आपके सामने ये एरो का निशान है, ये वाला ये देख सकते हैं आप, इस पर हमें क्लिक करना है। तो आप ये देख सकते हैं फ्रेंड्स सेंडिंग दिखा रहा है और ये देखिए हमारी जो फीडबैक है वो गूगल के पास सेंड हो चुकी है। अब गूगल हमारी एडिशन को रिव्यू करेगा और 24 आवर्स के भीतर इस दुकान को लाइव कर देगा। तो फ्रेंड्स अब ये देखिए मैं यहाँ पर बैक आ जाता हूँ और फ्रेंड्स ये देखिए अभी चार या पाँच ही मिनट हुए होंगे और मेरे पास में नोटिफिकेशन आ जाता है कि हमने जो अभी ये दुकान ऐड की है ये यहाँ पर ऐड हो चुकी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं your edit is now live. ये देखिए फ्रेंड्स ये लिखा है अप्रूव्ड, यानी कि हमने जो ये दुकान अभी ऐड की है ये ऐड हो चुकी है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताएँ। और आप लोग यदि कुछ भी ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने अच्छे अच्छे प्रोडक्ट का लिंक दे रखा है, आप वहाँ से कुछ भी परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।